मध्य प्रदेश के नौर उत्पादों को जी आई टैग मिल गया है इसके चलते इन उत्पादों को दुनिया के नक्षे पर नहीं पहचान मिलेगी और इसे बड़ी उपलब्धी बताती हुए मुख्य मंतरी शिवराज सिंग चोहान राज्य की कला और संस्क्रती को बढ़ावा देने की देशा में जारी प्रयासों की सफलता उन्होंने इसे बताया है देखें पूरी अपडेट स्यम शिवराज सिंग चोहान ने मद्यप्रदेश के अतिहास में पहली बार बड़ी संख्या में जी आई टेग मिलने पर प्रदेश वासियों को बढ़ाई और शुपकामनाई दी है मुखी मंतरी शिवराज सिंग चोहान ने थ्वीट कर कहा कि रीवा के आम की खुश्वू, मरेडा की गोजोक के मिठास, शर्बती गेहों का स्वात, गौलियर के कालीन, उजेन का बाटिक प्रेंट, जिंडोरी की गोंड पेंटेंग, और सुन्दर कलाकारी से युक्त मुखती को समेटे हुए आगे बढ़ रहा है, विशेशक ये बताते हैं कि किसी एक क्षित्र में कोई विशेश प्रकार का उतपात बनता हो या उसकी पैदावर होती है, और क्षित्र की भागौलिक विशेश्वाओं के कारण उक्त उतपात की गुणवत्ता विशेश रहत और अध्य स्थानों पर ऐसा अगुड़वत्ता परण उतपात ना हो तब उसक्षित्र विशेश के लिए उक्तस उतपात को कानूनी मानिता दी जाती है। इसके लिए जी आई टैक बहुत उपयोगी है, इससे उतपात को सुरक्षा मिलती है, उसकी नकल करके उक्तस उतप की मांग और पहचान राश्ट्रे ही नहीं बलकि अंतराश्ट्रे बाजारों में भी बढ़ती है